फिर Sulfadiazine के टैबलेट्स आते हैं 500 मिलीग्राम के अंदर। फिर उनके क्रीम्स वगैरह भी आते हैं, जैसे कि Mafenide एसीटेट के क्रीम्स आते हैं, फिर Silver sulfadiazine के क्रीम्स आते हैं। तो ये सभी दवाइयों की डिटेल स्टडी करते हैं आज के लेक्चर के अंदर। तो expert lecture by Amar sir, assistant professor and founder of PharmaRocks. Thank you for being PharmaRocks family. Updated रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में, उनमें कौन सी दवा आप यूज़ करोगे, उनकी डिटेल स्टडी करें मेडिसिन कोर्स के अंदर PHARMAROCKS के ऊपर। तो हमने आपके लिए एक कोर्स लॉन्च किया है जिसका नाम है मेडिसिन कोर्स। तो ये कोर्स को ज्वाइन करने के लिए हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं या फिर हमारी ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। ये वाले नंबर पे आपको व्हाट्सएप करना है 9016312020। हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो अब समझिए Sulfonamides के बारे में। तो सल्फोनेमाइड ऐसे क्लास के मेडिकेशन है कि जिसको हम एंटीबायोटिक्स कहते हैं, और ये क्या करते हैं कि जो हार्मफुल बैक्टीरियाज होते हैं, कि जो इन्फेक्शन आपके लिए रिस्पॉन्सिबल है, तो उनकी ग्रोथ को स्टॉप करके ये मेडिकेशन काम करते हैं, जिसके कारण उनको एंटीबैक्टीरियल ड्रग्स भी कहा जाता है। और ये बहुत सारे बैक्टीरियल इन्फेक्शंस को ट्रीट करने के लिए यूज़ की जाती है। तो सल्फोनेमाइड को सिंपली पस सुखाने की दवा भी कहा जाता है। तो उसके पीछे का रीज़न क्या है वो जानते। तो अलग अलग जो एंटीबायोटिक्स दवाइयाँ हैं उसमें से ये जो ग्रुप है एंटीबायोटिक्स का सल्फोनेमाइड, तो उनके पास pyogenic bacterial infections को ट्रीट करने की एक अच्छी खासी एबिलिटी है, जिसके कारण उनकी इफेक्टिवनेस जो है वो pyogenic bacterial infections के सामने देखने को मिलेगी। जिसके कारण क्या होता है कि आपके शरीर के अंदर पस जो है वो प्रोड्यूस होता है कि जहाँ पे इन्फेक्शन होता है वहाँ पे क्या होता है, ये पायोजेनिक बैक्टीरिया अपनी ग्रोथ करते हैं, जिनका नाम है स्टेफाइलोकोकस जो बैक्टीरियाज होता है। तो ये स्टेफाइलोकोकस बैक्टीरिया अपनी ग्रोथ करते हैं और वहाँ पे इन्फेक्टेड एरिया में पस फॉर्मेशन का काम करते हैं, कि जिसको हम कहते हैं और वहाँ पे पस तैयार होकर, जहाँ पे आप देखो जिस तरह से ये जगह पे पस फॉर्मेशन हुआ है, उसी तरह से जो फोड़े होते हैं, फुंसी होती है, वहाँ पे भी इस तरह से पस फॉर्मेशन होते हैं। तो उसको सुखाने के लिए ये दवाइयाँ जो है वो खासकर यूज़ की जाती है। तो सल्फोनेमाइड को इसीलिए कहा जाता है कि ये वाला जो एक पूरा ग्रुप बनता है, तो सल्फोनेमाइड क्या है, तो इनके अंदर जो उनकी केमिस्ट्री हम देखें तो इस तरह से उनके अंदर और सल्फोनिलेमाइड्स जो है वो स्ट्रक्चर उनके अंदर देखने को मिलेगा, जो पैरा एमिनो बेंजीन SULFONAMIDE कहा जाता है, कि जिनके स्ट्रक्चर में हम देखें तो यहाँ पे और जो एन वन पोजीशन है वहाँ पे सल्फोनामिडो सब्सटीट्यूशन किया जाता है कि जहाँ पे अलग अलग ग्रुप को सब्सटीट्यूट करके उनकी सॉल्युबिलिटी आप चेंज कर सकते हैं, उनकी पोटेंसी चेंज करवा सकते हैं, उनके फार्माकोकाइनेटिक डेटा और जो यहाँ पे चार नंबर का जो पैरा पोजीशन है वहाँ पे जो एमिनो ग्रुप है उसके कारण ये जो क्लास जो बनता है सल्फोनेमाइड क्लास के मेडिकेशन, उनके पास एंटीबैक्टीरियल एक्टिविटी हमें मिलती है। तो उनके क्लासिफिकेशन को हम देखें तो शॉर्ट एक्टिंग कौन सी है कि जिनकी एक्शन चार से आठ घंटे तक रहती है, तो वो है सल्फाडायजिन है। तो सल्फोनेमाइड के क्लासिफिकेशन के अंदर जो सल्फा डायजिन जो ड्रग है वो शॉर्ट एक्टिंग है। फिर सेकंड जो है जो क्लास बनता है वो है इंटरमीडिएट एक्टिंग कि जिनकी एक्टिविटी आठ से बारह घंटे तक रहती है, वो है Sulfamethoxazole है। तीसरा है लॉन्ग एक्टिंग के जो सात दिन तक उसकी इफेक्ट रहती है, वो है Sulfadoxine और Sulfamethopyrazine है। और कुछ एक स्पेशल पर्पस सल्फोनेमाइड है कि जिसके अंदर Sulfacetamide सोडियम करके है, Mafenide है और Silver sulfadiazine. तो इस तरह से पूरा एक क्लासिफिकेशन बनता है सल्फोनेमाइड ड्रग्स का। तो ये दवाइयों का जो एंटीबैक्टीरियल स्पेक्ट्रम हम देखें तो वो ग्राम पॉजिटिव और ग्राम नेगेटिव दोनों टाइप के बैक्टीरिया के सामने अपनी इफेक्ट देती है। साथों साथ बैक्टीरियासिडल कॉन्सेंट्रेशंस भी उनके जो है वो देखे गए हैं। और ये मेडिकेशन की जो इफेक्ट है वो time to time and place to place के अकॉर्डिंग टू जो है वो उनका माइक्रोबियल स्पेक्ट्रम जो है वो चेंज होता रहता है। फिर भी हम देखें तो कौन से बैक्टीरियाज के सामने उनकी सबसे ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलती है, तो broad spectrum anti microbial agent हम कहेंगे, क्योंकि उनकी इफेक्ट जो है वो साल्मोनेला टाइफी के सामने भी है, सेराटिया है, फिर क्लेप्सियल्ला जो बैक्टीरिया है, एंटेरोबैक्टर है, यर्सिनिया एंटेरोकोलाइटिका है, फिर नीमोसिस्टिस जेरोवेकी है, स्टेफाइलोकोकस ऑरियस है, फिर पायोजन्स है, सीगेला है, एंटेरोपैथिक ई कोलाई है, इन्फ्लुएंजा, गोनोकोकाई, मेनिंगोकोकाई जैसे बैक्टीरियाज के सामने उनकी इफेक्टिवनेस देखने को मिलती है। मतलब कि जब भी आप आपका कल्चर टेस्ट कराते हैं और उसमें समझो कि आपको पता चला है कि आपको गोनोकोकाई इन्फेक्शन है, समझो उसके कारण आपको गोनोरिया जैसे डिसीज हुए हैं, मेनिंगोकोकाई के कारण समझो कि मेनिंजाइटिस के कॉम्प्लिकेशन से, फिर ई कोलाई के कारण आपको समझो कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हुआ है, सीगेला के कारण हुआ है। तो जब कोई स्पेसिफिक बैक्टीरियल इन्फेक्शन पता चलता है तो उस वक्त ये एंटीबायोटिक काफ़ी इफेक्टिव साबित होती है। बट ये ब्रॉड स्पेक्ट्रम है कि चाहे किसी भी टाइप के ग्राम पॉजिटिव हो या फिर ग्राम नेगेटिव, सभी बैक्टीरियाज के सामने Sulfonamides की अपनी फार्माकोलॉजिकल एक्शन रहती है। तो उनकी मैकेनिज्म्स हम देखें तो सल्फोनेमाइड क्या करते हैं, जो बैक्टीरिया के अंदर जो फॉलेट का सिंथेसिस होता है, मतलब कि जो Folic acid बनाता है बैक्टीरिया, उसको इनहिबिट करता है। जैसे जो पेनिसिलिन्स होते हैं वो बीटा लैक्टम Antibiotics cell wall synthesis inhibit करते हैं, सेफालोस्पोरिन भी ऐसे ही काम करते हैं, फिर प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिट करते हैं और tetracycline and aminoglycoside thirty S sub unit को बाइंड होके, और मैक्रोलाइड है, क्लिंडामाइसिन, लिनेजोलिड वगैरह क्या करते हैं, फिफ्टी एस सब यूनिट को बाइंड होके और प्रोटीन सिंथेसिस इनहिबिट करते थे। उसी तरह से जो क्विनोलॉन्स है कि जो फ्लॉक्सासिन दवाइयाँ है, जैसे कि लीवोफ्लॉक्सासिन है, सिप्रोफ्लॉक्सासिन वगैरह, तो वो डीएनए गायरेज एंजाइम को इनहिबिट करते हैं, न्यूक्लिक एसिड के सिंथेसिस के ऊपर असर करते थे। इस तरह से अलग अलग बैक्टीरिया के आ, सामने जो जो एंटीबायोटिक्स है उनकी इस तरह से फार्माकोलॉजिकल एक्शंस रहती है कि कुछ एंटीबायोटिक्स सेल वॉल सिंथेसिस को इनहिबिट करती है, कोई प्रोटीन सिंथेसिस, कोई सेल मेम्ब्रेन के ऊपर अपनी असर देता है। तो उसी तरह से जो Sulfonamides दवाइयाँ जो है वो Folic acid के सिंथेसिस ऊपर असर करती है, because ये वाला जो स्ट्रक्चर आप देखो तो वो है सल्फोनेमाइड का, और जो बैक्टीरिया अपना डीएनए बनाने के लिए जो Folic acid जो तैयार करते हैं, तो Folic acid तैयार करने के लिए जो उनको पाबा की ज़रूरत पड़ती है, उसका ये यहाँ पे आप स्ट्रक्चर देखो तो दोनों स्ट्रक्चरली काफ़ी सेम है। तो जो दो साइंटिस्ट थे कि जिनके नाम थे वुड्स एंड फिट्स, तो उन्होंने एक हाइपोथेसिस डेवलप की और उन्होंने सोचा कि जो सल्फोनेमाइड है वो स्ट्रक्चरल एनालॉग से पैराएमाइनो बेंजोइक एसिड के, कि जो इनहिबिट कर सकते हैं फॉलेट सिंथेसिस, because पाबा जो है वो उसकी ज़रूरत पड़ती है बैक्टीरिया को अपने Folic acid बनाने के लिए, और Folic acid तभी बनेगा कि जब वो अच्छे से पैरामाइनो बेंजोइक एसिड को यूटिलाइज कर सके। बट हमारे जो मेडिकेशन है सल्फोनेमाइड, वो क्या करते हैं, Folic acid के सिंथेसिस को नहीं होने देते, उसकी एक्टिविटी को इनहिबिट कर देते हैं, जिससे Folic acid तैयार नहीं होता। कि यहाँ पे आप उसकी मैकेनिज्म देखो तो जो पाबा है, पाबा में से लास्ट में बनता है टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड, कि जो एक Folic acid है कि जिसको फॉलेट भी हम कहते हैं, और उसमें से आगे जाके बैक्टीरिया अपना डीएनए बनाता है। तो उसका ये एक पाथवे तैयार होता है कि आप यहाँ के पे देखो कि जो टेरिडिन है, पैराएमाइनो बेंजोइक एसिड और ग्लूटामिक एसिड, तीनों के कॉम्बिनेशन से आगे जाके डाईहाइड्रो टेरोइक एसिड जो है वो तैयार होता है। फिर उसमें से डाईहाइड्रोफोलिक एसिड और टेट्राहाइड्रोफोलिक एसिड, और फिर उसमें से ये डीएनए तैयार होता है कि जो बैक्टीरियाज जो अपना यूटिलाइजेशन करते हैं उसको। तो इस तरह से बैक्टीरिया अपना डीएनए तैयार कर लेता है। पर हमारी ये जो मेडिकेशन है सल्फोनेमाइड, वो क्या करते हैं कि Folic acid सिंथेसिस को जो है वो इनहिबिट कर देती है। किस तरह से करती है? तो यहाँ पे आप देखो कि जो पाबा में से जो डाईहाइड्रोटेरोइक एसिड बन रहा है तो उस वक्त एक एंजाइम की ज़रूरत पड़ती है जिसका नाम यहाँ पे लिखा है डाईहाइड्रोटेरोइट सिंथेटिस। तो ये एंजाइम को सल्फोनेमाइड जो है वो ब्लॉक कर देते हैं। तो समझो कि ये एंजाइम नहीं होगा तो आगे जाके डाईहाइड्रोटेरोइक एसिड नहीं बनेगा और डाईहाइड्रोफोलिक एसिड भी नहीं बनेगा। अगर मान लो कि समझो कि इस तरह से डाईहाइड्रोफोलिक एसिड भी तैयार हो जाता है तो जो ट्राईमिथोप्रिम मेडिकेशन होती है वो आगे जाके क्या करते हैं, डाईहाइड्रोफोलेट सिंथेटिस जो एंजाइम होता है उसको इनहिबिट कर देते हैं, जिससे आगे जाके ये Folic acid नहीं बनता और Folic acid नहीं बनेगा तो बैक्टीरिया अपना मल्टीप्लिकेशन नहीं कर सकते। तो उनके मल्टीप्लिकेशन को ये सल्फोनेमाइड दवाइयाँ जो है वो प्रिवेंट करते हैं, जिससे उनकी ग्रोथ जो है वो स्टॉप हो जाती है। उनकी जो ग्रोथ होती है कि डीएनए बनता है तो फिर वो अपना मल्टीप्लिकेशन कर सकते हैं, मतलब कि एक में से समझे कि दो बैक्टीरिया बने, दो में से चार, चार में से सोलह, उस तरह से उनका मल्टीप्लिकेशन चालू रहता है कि जब उनका डीएनए बनता रहता है, बट आप डीएनए को ही नहीं बनने दोगे तो उनका ये मल्टीप्लिकेशन स्टॉप हो जाता है। इस तरह से सल्फोनेमाइड दवाइयाँ काम करती हैं। वीडियो के बीच में आपको तक हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तब उनके बेसिक यूज़ को देखें तो जो सल्फोनेमाइड क्लास की जो दवाइयाँ हैं वो कहाँ पे आप यूज़ कर सकते हैं। तो अगर अगर आपको अलग अलग बैक्टीरियल इन्फेक्शंस होते हैं, जैसे कि लंग्स में इन्फेक्शन है, एयरवे जो ट्यूब्स होते हैं जिसको हम ब्रोंकियल ट्यूब्स कहते हैं, वहाँ पे आपको इन्फेक्शन की जहाँ पे समझे कि पानी भरा हुआ है, वहाँ पे इन्फेक्शन हुआ है, पस फॉर्मेशन वहाँ पे हो रही है, तो उसको ठीक करने के लिए ये दवाइयाँ यूज़ की जा सकती है। यूरिनरी ट्रैक में इन्फेक्शन है, ईयर में इन्फेक्शन है, आपके इंटेस्टाइन में इन्फेक्शन है, ट्रैवलर्स डायरिया है, इम्पेटिगो की कंडीशन की जो जिसके अंदर रेड सोर्स डेवलप होते हैं आपके फेस के ऊपर, फिर इस तरह से घाव हुआ है और वो घाव को आपको सुखाना है, घाव जल्दी से भरने के लिए वहाँ पे पस फॉर्मेशन ना हो, तो जो इन्फेक्टेड कट्स होते हैं, वाउंड्स होते हैं, उनको ठीक करने के लिए भी ये दवाई ये यूज़ की जाती है। फिर यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन, फिर M R S A skin infection जो हम कहते हैं कि methicillin resistant staphylococcus aureus skin infections को ट्रीट करेगा, travellers diarrhoea, respiratory tract infection, cholera है, फिर न्यूमोनिया जो है एच I V AIDS के पेशेंट्स के अंदर, और जो इम्यूनोसप्रेसेंट्स की जो हम बात करते हैं कि अदर जो रीजंस होते हैं इम्यूनोसप्रेसेंट्स के, सभी कंडीशंस को Sulfonamides दवाइयाँ ठीक करते हैं। तो उनके डोज आप समझ लो कि अगर आप Sulfadiazine इसमें से यूज़ करते हैं कि जो 500 मिलीग्राम के टैबलेट्स आते हैं, तो उसका डोज रहता है पॉइंट फाइव से लेकर टू ग्राम पर डे। तो अब आप समझ लो कि पाँच सौ मिलीग्राम जो है वो आप समझो कि लेते हैं तो वो दिन में तीन बार कर सकते हैं। फिर उसको चार बार भी आप यूज़ कर सकते हैं। तो पॉइंट फाइव से लेकर टू ग्राम दिन में तीन बार ये दवाई जो है वो यूज़ की जाती है। और यहाँ पे उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन आप देख सकते हैं, सल्फाज करके उसके टैबलेट से 500 मिलीग्राम के। तो हर छः या आठ घंटे पे एक टैबलेट को ये ले सकते हैं। फिर Sulfamethoxazole जो है कि जो कई बार कॉम्बिनेशन में होता है और ट्राईमिथोप्रिम के साथ, तो जो बैक्ट्रीम है या फिर जो सेप्ट्रान करके जो उसका ब्रांड है, तो उसके अंदर आप देखो कि Sulfamethoxazole 800 मिलीग्राम जितना है। तो ये जो है वो एक ग्राम जो है वो दिन में दो बार पेशेंट ले सकता है, मतलब कि मैक्सिमम 2000 मिलीग्राम जितनी ड्रग पर डे जो है वो आप ले सकते हैं। तो ये जो डोज रहता है पहले दो दिन के लिए, उसके बाद पेशेंट जो है वो 500 सौ एम जी दिन में दो बार जो है वो लेता है। तो पहले दो दिन के लिए 2000 थाउजेंड एम जी पर डे और बाकी के दो दिन दो दिन दो दिन के बाद पाँच सौ एम जी दिन में दो बार। फिर Sulfacetamide जो होता है उसके ड्रॉप्स आते हैं, यहाँ पे आप देखो और Sulfacetamide के ड्रॉप्स आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो थर्टी परसेंट कॉन्सेंट्रेशन में है, तो छः से लेकर तीस परसेंट के टॉपिकली ये ड्रॉप्स आते हैं आइज़ में यूज़ करने के लिए। तो ऑप्थेल्मोलॉजिस्ट या फिर जो आपके आई के डॉक्टर्स जो होते हैं उनके सलाह के अकॉर्डिंग टू ये ड्रॉप्स जो है वो यूज़ की जाती है कि जब इन्फेक्शंस होता है आंखों के अंदर, वहाँ पे पस फॉर्मेशन होती है या फिर कोई घाव हुआ है। फिर Mafenide की यहाँ पे उसका मार्केटेड फॉर्मुलेशन देखो, सल्फा माइलोन के जो क्रीम है तो वन परसेंट टॉपिकल एप्लीकेशन की जहाँ पे आपको ये इन्फेक्शन हुआ है वहाँ पे आप डायरेक्टली उसको लगा सकते हैं। जो Silver sulfadiazine है वो वन परसेंट के जो क्रीम अवेलेबल होती है यहाँ पे आप देखो, तो वो भी जहाँ पे आपको समझे कि कोई ऐसे बर्निंग हुई है, जलन हो रही है और वहाँ पे पस फॉर्मेशन हुई है, तो वहाँ पे भी ये क्रीम्स लगाई जा सकते हैं। ये दवाई के कुछ कॉमन साइड इफेक्ट जैसे कि नोजिया, डायरिया, स्किन के ऊपर रैशेस कर सकती है, स्टमक डिस्टर्बेंस, फिर आपके डब्ल्यू बी सी काउंट डिक्रीज करवा सकती है, ब्लड सेल का काउंट कम हो सकता है, मेंटल डिप्रेशन, अनकॉन्शियसनेस और लॉस ऑफ एपेटाइट, मतलब कि भूख कम हो जाना, उल्टी होना, जी घबराना, स्किन के ऊपर रैशेस बनना, फिर आपके गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक के अंदर डिस्टर्बेंस मतलब कि पेट में थोड़ा सा दर्द होना, या फिर आपकी भूख कम हो जाना, उल्टी हो जाना, या फिर कुछ लोगों को दस्त हो जाते हैं, जिससे कुछ कॉमन साइड इफेक्ट डेवलप होती है। पर ये मेडिकेशंस आपके डब्ल्यू बी सी काउंट कई बार डिक्रीज़ करवाती है, जो ब्लड सेल है उनका काउंट भी ये मेडिकेशंस डिक्रीज़ करवा सकती है। कुछ उनके सीरियस साइड इफेक्ट हम देखें तो फोटो सेंसिटिविटी हो सकती है, या फिर जो सनबर्न हम कहते हैं आफ्टर एक्सपोजर टू सनलाइट, मतलब कि आप लाइट में रहते हैं सनलाइट के अंदर, तो उसके कारण आपके स्किन के ऊपर आप जलन जैसा फील करो, फिर आपके ऊपर स्किन के ऊपर सीरियस स्किन रैशेस हो सकते हैं, जैसे कि जो स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम हम कहते हैं कि यहाँ पे आप देखो कि ये डायग्राम के अकॉर्डिंग टू कुछ सीरियस साइड इफेक्ट जिसको और स्टीवन जॉनसन सिंड्रोम कि जिसको शॉर्ट में एस जे सिंड्रोम भी कहा जाता है, तो ऐसे कुछ साइड इफ़ेक्ट्स डेवलप होते हैं। फिर इस तरह से आप देखो कि एस जे सिंड्रोम में ऐसे साइड इफ़ेक्ट्स जो है वो देखने को मिलती है। कॉन्ट्राइंडिकेशंस देखें तो कौन से कंडीशंस में सल्फोनेमाइड यूज़ नहीं करोगे, तो अगर आपको एलर्जी है ये दवाइयों की, सल्फा ड्रग्स की एलर्जी है, आपके प्लेटलेट्स कम है, आपके शरीर के अंदर आरबीसी का लेवल कम है, डब्ल्यूबीसी का लेवल कम है, फिनाइल कीटोनुरिया के आप पेशेंट है, किडनी डिसीज़ है, प्रेगनेंसी के दौरान कोई भी हिमेटोलॉजिकल डिसऑर्डर मतलब कि कोई भी ब्लड रिलेटेड आपको बीमारी है, या फिर जो न्यूनेट्स होते हैं फर्स्ट सिक्स वीक के, उनको भी ये मेडिकेशंस यूज़, उनके लिए भी ये मेडिकेशन यूज़ नहीं करते। तो ऐसे ही सीखे डिटेल में मेडिसिन कोर्स के अंदर दवाइयों के बेसिक यूज़ के बारे में, उनके dose, side effect, warning, contraindications एक साल तक अफोर्डेबल प्राइस में। तो सीखिए अलग अलग बीमारियों के बारे में, उनके उपचार के बारे में। व्हाट्सएप कर सकते हैं nine zero one six three one two zero two zero पे। तो मेडिसिन कोर्स को एक्सेस करें हमारे ऐप ऊपर, हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करके हमें सपोर्ट करें। Good luck and all the best.